धंतोली और गणेशपेठ थाना क्षेत्र में बाइक पर सवार लुटेरों ने दो स्थानों पर मोबाइल स्नैचिंग की वारदात को अंजाम दिया। पहली घटना धंतोली परिसर में एफसीआई रोड की सिंचाई विभाग के कार्यालय के सामने हुई। पुलिस ने ओल्ड बाबुलखेड़ा निवासी रानी दिलीप पाटनकर की शिकायत पर मामला दर्ज किया है। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार रानी मंगलवार की शाम के दौरान सहेली के साथ काम से घर लौट रही थी। सिंचाई विभाग के कार्यालय के सामने मोटरसाइकिल पर पीछे से आए 20 से 25 उम्र के दो युवकों ने रानी के हाथ से मोबाइल छीन लिया और फरार हो गए। रानी ने बाइक का नंबर देखने की कोशिश की, लेकिन नंबर प्लेट ही नहीं थी। दूसरी घटना गणेशपेठ के अज्ञाराम देवी मंदिर के पास हुई। पुलिस ने टीबी वार्ड क्वार्टर निवासी राजन कृपाल तोमस्कर की शिकायत पर मामला दर्ज किया है। रात करीब 11 बजे के दौरान राजन कोई काम निपटाकर घर लौट रहे थे, लेकिन रास्ते में गाड़ी खराब हो गई। गाड़ी को धक्का देते घर जा रहे थे। अपने दोस्त को मदद के लिए फोन लगाया। अज्ञाराम देवी मंदिर के पास बाइक पर सवार दो युवकों ने उनके हाथ से तीस हजार रुपए का मोबाइल फोन छीन लिया और फरार हो गए। दोनों घटनाओं में आरोपियों का हुलिया एक जैसा ही है। पुलिस ने सीसीटीवी कैमरों की फुटेज खंगाल ली है। दो आरोपी मोबाइल छीनकर भागते नजर आ रहे हैं। पुलिस उनका पीछा कर रही है।